हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर से हमारे सेशन में गाईज और आप सभी के बीच फिर नया सेशन लेकर आया हूं गाईज मैं आप लोगे बीच नया प्रेक्टिस सेट के साथ समयन विज्ञान का जैसा कि आप सभी जानते हैं गाईज अठाइस सब्सक्राइब करने के लिए बहतर स्कॉरिंग के लिए कम से कम आप लोगो अठारा उन्हें स्कॉशन सभी करने होएं तो गैज उसी को ध्यान में रखते हुए यह सेशन डेली बैसिस पर मैं आप लोगे बीच लाता हूं और जो भी बच्चे हमारे प्रिवेस वीडियो न सब्सक्राइब का आप लोगो का एक्जाम है तो इस टाप के कोशन रहेंगे गाज कथन ए बोलता है एक खगोलिये इकाए का मान वन एक यू से लेकर वन पॉइंट फॉर फाइब नाइक और एक और ऑफ्सन बीच होती है कथन भी बोलता है एक प्रकास वर्स नाइट पॉन जाए गाईज जी बिल्कुल करेक्टांस विए अफ्सन नमबर डे इस दर करेक्टांस को दोस्तों ऑफ्सन डी सभाव और ना तो एक ना तो दो दोनों कथन सब्सक्राइब नहीं है ठीक है चलिए नेक्स्ट कोश्टन के बोलते थाटी टू है निमने में से फोटोन कन का सम सब्सक्राइब करेक्टांस होगा उनको आप लोगोच चुनना आएगा ऑप्सन ए ओप्सन नहीं गए देखिए पहला में और ए नंबर पर है अस्रब बितरंगे इनकी आविर्टी जो होती है बीस हर्चस से बीस हजार हर्चस के बीच होती है और बीए में है प्रासब बितरंगे इनका जो आविर्टी होता है इस हर्चस से उपर होता है उसके बाद अफसी नंबर में है जिसे करते हैं और यह वेब्स इनकी जो वाविर्टी होती है ट्वेंटी हर्चस से नीचे होता है तो बताना है कि इसमें बेमिल कौन है कुट में अंसर है अफसन ए केवल सी अफसन भी ए और बी अफसन सी बी और सी अफसन डी ए और सी तो बताइए सही अंसर क्या होना चाहिए 33 का गाईज बहुत इंपोर्टेंट सवाल है 33 इस टैप के सवाल आप लोगों को रहेंगे जैसे सीजीर में ठीक है चलिए बिल्कुल करेक्ट आंसर जगा ऑप्सन नमबर डी इस दा करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्सन डी सई जवाब हो जगा मिला ले जगा ए और सी जो है ये कथन आपका गलत है याद रखेगा बात बकी जो प्रासब्वित रंगे हैं यानि कि अल्ट्रा सोनिक वेब से इनका अर्थी जो आविर्ती होती है गाईश फ्रिक्वेंसी की बात करें तो इसका 20,000 हर्थ से उपर होती है ठीक है चलिए अगले question की और बाते हैं गाई question 34 है निमन में से सही यूग मुद्ध चुनिए वस्तोति की इस्तिति बतता रही है एक तरफ एक है परतिबीम का अकार वस्तोतिकी इस्ति ए नमबर पर है अनंध पर अगर होगा तो क्या परतिबीम छोता होगा और आपका बी नमबर म होगा ऑठ डी पर हैं फोकस और वकर्तक के होंगा तो बहुत बड़ा है बता厲害 कि कौन सा है इन वह कर तक हराओ तो समान अकार का व यह सही है फाना है निकेल एवं केडी में बैटरी का परियोग होता है ओप्सने केलकुलेटर में ओप्सन भी तार रहित विधुत उपकरन में ओप्सन सी है ट्रांजिस्टर में ओप्सन डी उपरोक्त सभी तो बताइए सब्सक्राइब क्या होना से थाटी फाइव का बैटरी का ठीक है अगले सवाल है गाई 36 है एक वस्तु द्वारा 6 cm 6 से किया गया मार्क ग्राफ के माधियम से दर्साय गया है वस्तु द्वारा ते की गई कूल दूरी ग्याद करें एक तरफ वेग है मीटर प्रतिस सकेंड में एक तरफ समय है सकन में तो आप लोग को बताना है इसका सहीं सर क्या होना चाहिए ऊप्टेंट मीटर ऑफसन वी फॉटीफट वाइब रॉट को सबसमेठ दी सक्स्टि सेंट इसेवट gefाइब द रॉर्फ फइट जी तौना इए सिएवन पॉन्वाइब फैद मितर तो बतारी सिक्सक्राइबन्य नियुकूर मिश्ट्या करे जी बिल्किल करेक्टांस हो जाएगा, option number C is the correct answer जाएगा, 11 हो जाएगा, इनका pH मान कितना है, 11, अगला सवाल लगाईज, 38, आधुनिक आउसारनी में, केल्सियम किस वर्ग में आता है, option A, वर्ग 2, option B, वर्ग 6, option C, वर्ग 15, option D, वर्ग 20, तो बताएज सही अंसर क्या होना जाएगा, जी बिल्कुल करेक्टांस हो जाएगा, option number A is the correct answer को दोस्तो, वर्ग 2 में आता है, ठीक है, आधुनिक आवसानी में, केल्सियम किस वर्ग माता है, वर्ग 2 में आता है, चलिए, नेक्स कोस्चन है, जाएगा, 39 का, नीमन में से, असत्ते कथन चुनना है, जाएगा रोको, कथन A है, ब्रोमिन एक दरब धातू है, और B है, ऑस्मियम सबसे भारी तत्व है, अंसर कूट में देना है, option A, केवल A सही है, option B, option B है, केवल B, option C उपरोक दोनो, option D, इन में से कोई नहीं, तो बताएगे, सही अंसर क्या होना चाहिए, 39 के गाईज, असत्ते कथन को चुनाओ करना है, बिल्कुल करेक्ट आंसर जो गाईज, option number A is the correct answer, केवल A जो है, असते है, ये सही है, ठीक है, ब्रोमिन एक दरब धातू है, ये गलाथ है, ठीक है, चले, next question है, 40 number question है, बरतनों के लिए, नौन अस्टिक सता, कोटिंग बनाने के लिए, इस्तमाल किया जान वाला एक बहुल लख है, option A, polyvinyl chloride का, option B, teflon का, option C, polystrine का, option D, polypropylene, polypropylene, polypropylene का, तो बताएज, सही अंसर क्या होना है, चाहिए, पोटी का, बिल्कुल करेक्टर अनसों जगा, option number B, इसदा करेक्टर अनसों का, टैफलोन का, ठीक है, जो एक बहुल लख है, किसका नौन अस्टिक, वो टैफलोन का, चले, next question है, 41, इन में से किसे, बिभिन संस्कृतियों के तुलनात्मक, अध्यन और वैज्यानिक व्याख्या के रू सही अनसर क्या होना चाहिए, 41 का बताईए, जी बिल्कुल करेक्टर अनसों जगा, option number A, इसदा करेक्टर अनसों, option A, सही हो जगा, मानव जाती, विज्यान के नाम से जाना जाता है, अगला सवाल लगाई, 42 का, टमाटर में लाल रंग निमने में से, किस वज़ा से होता है, option A, कैस, कैपसी, यासिन, option B, लाइकोपीन, option C, जैन्थोफिल, option D, उपरोक्त में कोई नहीं, तो बताईए, सही अनसर क्या होना चाहिए, 42 का गाईज, सही अनसर बताईए, बिल्कुल करेक्टर अनसों जगा, option number B, इसदा करेक्टर अनसों जगा, टमाटर में जो लाल आता है गाईज, वो लाइकोपीन के कारण होता है, ठीक है, अगला सवाल है, 43 का निमन में से, बिटामिन C का रसाइनिक नाम क्या है, option A, एक्सकॉर्विक एसड, option B, थाइमिन, option C, सिट्रिक एसड, option D, टार्टिक एसड, तो बताईए, 43 का क्या होना चाहिए, सही जवाव ह अगला सवाल है, 44, निमन में स्टार्च क्या है, option A, मोनोसेकराइड, option B, डाइसेकराइड, option C, पॉलिसेकराइड, option D, कोई नहीं, तो बताईए, सही अंसर क्या होना चाहिए, 44 का, बिलकुल क्रेक्टाइड सोजगा, option C, निमन में स्टार्च क्या है, अगला है, 45 का, अस्त अस्तम्ब को सिकाए, वस्तुता, अनन्त काल, तक स्वयम ही, पातरे संजीवित हो सकती है, कथन 2 है, अस्तम्ब को सिकाए, बिजानों को नस्ट किये, बिना प्राप्त की जा सकती है, तो इनमें से कौन सा कथन सही है, गाइज, बताना है, option A है, केवल 1, option B है, केवल 2, option C है, दोनों, option D, इनमें से कोई नहीं, तो बताइए, सही करने, अंसर, क्या होना चाहिए, 45 को गाइज, बिलकुल करेक्टांस हो जगा, option number A is the correct answer, केवल 1, सही है, कि अस्तम्ब को सिकाए, वस्तुता, अनन्त काल, तक स्वयम ही, पातरे संजीवीत हो सकती है, यही कथन आपको सकत है, बात बाकी, गलाथ है, चलिए, अगला सवाल है, 46 number, निमने में से असत्ते कथन चुनना है, कथन A बोलता है कि हाइडरा और जैलिफिस अस्तंधरी है, कथन B बोलता है कि एनिमेलिया को मोटा जवाब ही कहते हैं, तो कूट में आपको एंसर देना है, option A बोलता है, केवल A, option B होता केवल B, option C होता दोना, option D होता इनमें से कोई नहीं, तो बताई सही अंसर क्या होना चाहिए, 46 का, जी बिलकुल correct answer का, option number A is the correct answer का दोस्तो, अगला है, 47 का, निमने में से असत्त कथन चुनिये, कथन A बोलता है, विसानू, ऐसे प्रारंबिक सुच में जीव हैं, ज अच्छन B बोलता है, परतिक कोशे का एक स्वाधिन इकारी हैं, सभी कोशे का मिलकर कायर करती हैं, तो बताना है कि आप लोग का, क्वोट में अंसर आप लोको देना हैं, जो answer क्या होगा, यानि क्या सत्त कथन का चुना करना है, option A है केवल A, option B है केवल B, option C है दोनो, option D है अनो, शरीर में, ऑक्सी टोसीन, हार्मोन का स्राव किस गरंथी से होता है, मौस्ट भी विए कोशन ने गाईज, एवर ग्रीन कोशन, साइन्स का, option A, प्यूस गरंथी से, option B, प्राव टू गरंथी से, option C, अव्टू गरंथी से, option D, अधिविरिक गरंथी से, तो बताइए, 48 का क्या होना चाहिए, सही अंसर गाईज, बिल्कुल करेक्ट अंसर का, option A, इस दा क्रेक्टर प्यूस गरंथी से, ठीक है, अगला है, 49 का, निमन मैं से बेमल, यूगम को चुनना है, option A, प्रकंद, अधरक, option B, अस्तंब कंद, आलू, option C, सल का कंद, प्याज, option D, घन, कंद कट हल, तो बताए, 49 का, सही अंसर क्या होना चाहिए, बिल्कुल करेक्ट अंसर का, option D, इस दा करेक्ट अंसर को, दोस्तो, घन, कंद, जो होता है, वो कट हल, होता है, घन, कंद, ठीक है, तो यह सही जवाब होगा, चलिए, अगला सवाल है, और जो कि, आज का, हमारा लास सवाल बनेंगे, और इस टैप के पैटर रहें, तो फिप्टी नमबर कोशन है, निमने मैसे सत्य कथन का चुनना है, कथन बोलता है, फालेरिया, रोग, सुत्र कर्म क्रीमियों के कारण होता है, बी कथन बोलता है, पारिया, प्रोटो जवा के कारण होता है, कोट में अंसर पुर्गना है, अंसर ए, केवल ए सही है, और ऑफ्टन बी है, केवल बी सही है, और ऑफ्टन सी है, उप्टन दोनों ऑफ्टन डी, इनमें से कोई नहीं, तो बताइए, सही अंसर क्या होना चाहिए, गाई, फिप्टी नमबर का, बिलकुल करेक्टांस होगा, उप्टन में इतना ही रहा गाई, ये 20 कोस्टन आप लोगो बहुत इंपोर्टन डोलने भाए गाई, और ये सेशन आप लोगो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स के माधियम से फिद्बेक जरूर दीजेए, गाई, कि आप लोग फिद्बेक देते हैं, तो बहुत उच्छा लगता है, ठीक आप लोगो ऑद तारा सнитьजे रहा गाई, ये 00 co एउन से यह सबकित दिए, भी है नाप लोगो कर दोछित ब Самकः